फ्रेंड्स, कई बार हमें excel के अंदर डिफरेंट टाइप के टेक्स्ट को ज्वाइन करना होता है, राइट, आपस में उनको मर्ज करना होता है। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स हम देखेंगे उनको मर्ज करने के excel के अंदर क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं, राइट, उनसे रिलेटेड इश्यूज क्या है और उन इश्यूज का सॉल्यूशन क्या है। So good morning friends, this is CA Amit Jain. Friends, आज के वीडियो में चार डिफरेंट टाइप के text join फंक्शन जो कि excel के अंदर अवेलेबल हैं उनके बारे में बात करने वाला हूं, राइट फ्रेंड्स। तो वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि कई बार हमें बहुत सारे टाइप के टेक्स्ट को ज्वाइन करना होता है, वहां पर फ्रेंड्स ये फंक्शन बहुत काम आने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, चैनल पे अगर नए हैं तो आगे बढ़ने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक जरूर कीजिएगा सो that future के सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों तक टाइम से पहुंच पाए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, स्क्रीन आप लोगों के सामने है, चार डिफरेंट फंक्शन जो कि मैं बात करूंगा, ये फ्रेंड्स ऊपर टॉप पे हेडिंग में लिखे हुए हैं, राइट। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं बात करूंगा एंड फंक्शन के बारे में। एंड 7 के ऊपर फ्रेंड्स, 7 जो नंबर है हमारे कीबोर्ड में उसके ऊपर लिखा होता है फ्रेंड्स ये एंड। इसको कैसे यूज करना है टेक्स्ट ज्वाइन करने के लिए। फ्रेंड्स मेरे पास first name, middle name, last name, right, तीन कॉलम में अलग अलग लिखे हुए हैं। मेरे को एक साथ उनको ज्वाइन करना है। कैसे ज्वाइन करना है? इक्वल्स टू का साइन लगाना है। कोई भी फॉर्मूला स्टार्ट करेंगे excel के अंदर तो इक्वल्स टू के साइन के साथ स्टार्ट करेंगे, then equals to, right, मेरे को उस पहले नंबर को सिलेक्ट करना है, पहले सेल को सिलेक्ट करना है जिसको मैं सबसे पहले दिखाना चाहता हूं, राइट। उसके बाद मेरे को एंड का साइन लगाना है, एंड then second item को मेरे को सिलेक्ट करना है, एंड then मेरे को थर्ड आइटम जो कि सबसे लास्ट में मुझे दिखाना है। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर तीन आइटम एग्जाम्पल में लिए हैं, आप एक से ज्यादा, तीन से ज्यादा, 10 से ज्यादा, जितने आप चाहें उससे ज्यादा, राइट, उतने आप मर्ज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने इन तीनों को मर्ज किया, एंड लिख के और एंटर किया। आप देखेंगे फ्रेंड्स मेरा टेक्स्ट जो है ज्वाइन हो गया है। मैं नीचे तक इसको कॉपी करूंगा फॉर्मूले को और पेस्ट कर दूंगा। बट फ्रेंड्स यहां पर एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है friends, first name, middle name, last name के बीच में कोई भी स्पेस नहीं है। मेरे को चाहिए उसमें स्पेस भी आ जाए। तो स्पेस के लिए फ्रेंड्स मुझे क्या करना है, equals to equals to first name. अब इसके बाद फ्रेंड्स मेरे को इसके अंदर मैनुअली एक स्पेस लिखना है। बट फ्रेंड्स किसी भी फॉर्मूले में, excel के किसी भी फॉर्मूले में अगर आपको मैनुअली कुछ भी लिखना है, तो आपको उसको डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखना है, राइट। तो मैं डबल कोट का साइन, डबल इन्वर्टेड कोमा लिखूंगा, एक स्पेस लगाऊंगा, डबल इन्वर्टेड कोमा, राइट, इस तरह से मुझे लिखना है। बट फ्रेंड्स इसको भी मेरे को ज्वाइन करना है। ये ऐसा नहीं है कि इसके बाद आप लिखते चले जाएंगे, आपको एंड का फंक्शन लगाना है पहले कि सबसे पहले इसको लो, एंड ज्वाइन करो। क्या ज्वाइन करो? स्पेस ज्वाइन करो। डबल इन्वर्टेड कोमा के अंदर एक space, double inverted comma close, right. तो A2 and space, then फिर एंड, स्पेस के बाद क्या आएगा? मिडल नेम, then फिर एक और एंड आएगा, तो एंड लगाया, अब एक स्पेस आएगा, डबल कोट का साइन, एक स्पेस, डबल कोट का साइन, राइट। तो मेरे को मिडल नेम के बाद भी एक स्पेस चाहिए, तो मैंने इस तरह से किया। फिर मैंने एंड लगाया। अब इसमें क्या जोड़ो, अब इसमें लास्ट नेम जोड़ दो, लास्ट नेम इसके अंदर जोड़ दो, एंटर किया फ्रेंड्स, और इस फॉर्मूले को मेरे को नीचे तक कॉपी पेस्ट कर देना है अपनी सारी रेंज में। एंड फ्रेंड्स मेरा काम हो गया। बट प्रॉब्लम फ्रेंड्स अभी भी छोटी सी इसके अंदर एक रह गई है। प्रॉब्लम क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पर प्रॉब्लम यह है कि आप देखेंगे जहां पर मिडल नेम नहीं है वहां पर स्पेस इसने थोड़ा ज्यादा ले लिया। ज्यादा से मतलब फ्रेंड्स इसने डबल स्पेस ले लिया।
क्यों लिया? क्योंकि इसके अंदर फ्रेंड्स मैंने स्पेस दो बार यूज किए हैं, दो बार स्पेस यूज किए हैं। मिडल नेम नहीं था लेकिन स्पेस तो इसने ले ही लिया, स्पेस तो इसने ज्वाइन कर ही दिया, राइट। तो दो बार। तो फ्रेंड्स ऐसी आपको प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है अभी बताता हूँ, राइट। अभी बताऊंगा ऐसी प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है। सेकंड फ्रेंड्स हम लोग बात करेंगे concatenate. Concatenate एग्जैक्टली एंड की तरह ही काम करता है, राइट। आप अपने कंफर्ट के हिसाब से दोनों में से जो चाहे वो यूज कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं है दोनों में। इक्वल्स टू concatenate, मैंने लिखा concatenate. यहां पर फ्रेंड्स आपको बस बीच में एंड नहीं लिखना, कोमा लगा लगा के आपको बताना है कि कौन कौन से नंबर ज्वाइन होने हैं। जैसे टेक्स्ट 1, तो मैंने बोला जी ये वाला, comma, then text 2, text 2 ये वाला, फिर कोमा लगाया, टेक्स्ट 3, ये आपसे पूछता रहेगा कितने टेक्स्ट, जितने आप टेक्स्ट चाहें कोमे लगा लगा के बताते रहिए। टेक्स्ट 3, राइट। मेरे पास 3 ही थे, ब्रैकेट को क्लोज किया, एंटर किया, जोड़ दिया जी। एग्जैक्टली सेम एंड की तरह काम किया फ्रेंड्स इसने, बट एंड के केस में इक्वल्स टू आपको टेक्स्ट सेलेक्ट करके एंड लगाने हैं और यहां पर concatenate लिख के ब्रैकेट स्टार्ट करके आपको उनको क्या करना है, उनको आपको फ्रेंड्स कोमा लगा लगा के एक एक टेक्स्ट बताना है, राइट। प्रॉब्लम यहां पर भी सेम थी, बीच में स्पेस नहीं आ रहा है। यहां पर भी फ्रेंड्स अगर आपको स्पेस चाहिए तो आप क्या करेंगे, हर आइटम के बाद जैसे A2, A2 के बाद B2 से पहले आपको क्या करना है, मैनुअली आपको बताना पड़ेगा कि एक स्पेस यहां आएगा, राइट, और कोमा लगाना है। तो सेम वे फ्रेंड्स कोमा लगा के जरूरी नहीं है आपको सेल का रेफरेंस देना है, कुछ बीच में मैनुअली फिट करना है तो आप इस तरह से बता सकते हैं, राइट। जैसे मैंने ये स्पेस बता दिया, यहां पर भी फ्रेंड्स मुझे एक स्पेस चाहिए, डबल कोट का साइन, एक स्पेस, डबल कोट का sign and then comma, right. तो मैंने क्या बोला, इसको A2 लेके आओ, फिर कोमा एक स्पेस लेके आओ, कोमा B2, comma फिर एक स्पेस, कोमा C2, ऐसे आपके जितने होंगे आपको वो करने पड़ेंगे। फ्रेंड्स इसका सॉल्यूशन दूंगा, आप बोलोगे यार इतनी बार मेरे को कोमा लगा लगा के स्पेस लिखने पड़ रहे हैं, अभी बताऊंगा सॉल्यूशन, बड़ा आसान सा बहुत बढ़िया सॉल्यूशन दिखाने वाला हूं, बट फंक्शन सारे पता होने चाहिए, पता नहीं कहां पर किस चीज की जरूरत पड़े। एंटर किया फ्रेंड्स मैंने और आप देखेंगे फ्रेंड्स मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, बीच में स्पेस आ जाता है। बट फ्रेंड्स मैं इसको जब कॉपी और पेस्ट करता हूं तो सेम वे जैसे एंड के केस में दो स्पेस लिए, यहां पर भी फ्रेंड्स ये दो बार स्पेस ले रहा है, एक्स्ट्रा स्पेस है। जहां पर मिडल नेम नहीं है वहां पर थोड़ा आपको एक्स्ट्रा स्पेस दिखेगा, दो बार स्पेस ले रहा है। क्यों? क्योंकि आपने कोमा लगाकर दो बार स्पेस बताई है। बताइए, मेरी मजबूरी है, मैं क्या करूं, बताना पड़ेगा। फ्रेंड्स एक सॉल्यूशन तो देखो इसका ये है कि अगर आपको किसी रीजन से एंड या concatenate यूज करना है तो आप if function के थ्रू काम करोगे। जैसे if function के थ्रू कैसे, आपको जहां पर मिडल ये वाला जो स्पेस है, आपको डाउट है कि पता नहीं B2 पे कुछ नंबर होगा या नहीं होगा, तो अगर मान लो B2 में नंबर नहीं हुआ तो ये स्पेस आपको चाहिए ही नहीं, ये स्पेस आपको चाहिए ही नहीं, अदरवाइज चाहिए। अगर B2 में कुछ लिखा है तो आपको ये स्पेस चाहिए, B2 में कुछ लिखा है तो ये स्पेस चाहिए, अदरवाइज नहीं चाहिए। तो आप फ्रेंड्स यहां पर एक इफ का फंक्शन यूज कर सकते हो।
If का फंक्शन फ्रेंड्स हिंट कर रहा हूं, नहीं पता है तो इफ का फंक्शन जरूर देख लीजिएगा। आप यहां पर इफ की एक कंडीशन डाल सकते हो कि if this B2 is equals to blank, then ये स्पेस नहीं होना चाहिए, ब्लैंक आना चाहिए, अदरवाइज स्पेस आना चाहिए, राइट। तो आप इफ का फंक्शन जरूर देख लेना, जिसको नहीं पता है इफ का फंक्शन देख लेना, पता है तो आप इसको खुद से ट्राई करके देखना, राइट। मैं एंटर कर देता हूं। तो इफ के थ्रू आप एक तो सॉल्व कर सकते हो, दूसरा आपको अभी textjoin फंक्शन के थ्रू इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दूंगा, right. Third function friends concat. Concat friends से क्या काम करता है? concat में भी इश्यूज हैं बट थोड़ा सा आसान है कंपैरेटिवली। जैसे एंड के केस में मुझे बार बार एंड लगाना पड़ रहा है, concatenate में मेरे को क्या करना है, बार बार कोमे लगा लगा के बताना पड़ रहा है। concat में इकट्ठी रेंज दे सकता हूं मैं, इक्वल्स टू, राइट। मैंने बोला concat, राइट, मैंने बोला concat. अब concat के केस में फ्रेंड्स मैं इसको पूरी रेंज दे सकता हूं, पूरी रेंज, concat ब्रैकेट स्टार्ट, पूरी रेंज दिया, ब्रैकेट को किया मैंने क्लोज और एंटर। आप देखो फ्रेंड्स, राइट, पूरा टेक्स्ट इसने ज्वाइन कर दिया। तो जितनी भी बड़ी रेंज है, अगर आपके बहुत सारे आइटम है जिनको ज्वाइन करना है, concat आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा, राइट। और एंटर, राइट, और मैंने सबको कॉपी करके नीचे पेस्ट कर दिया, simple. But friends problem again यहां पर भी है कि बीच का स्पेस कैसे हटाऊं। तो उसका फ्रेंड्स जो सॉल्यूशन मैं आपको दूंगा वो दूंगा textjoin के अंदर। Text join friends most advanced formula है textjoin करने के लिए, राइट। सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, जितनी भी प्रॉब्लम्स मुझे आई सबका सॉल्यूशन यहां पर मिलेगा। बट फ्रेंड्स एक्सेल के लेटेस्ट वर्जन्स में अवेलेबल है, आपके एक्सेल में है या नहीं है आप प्लीज इसको चेक जरूर कर लीजिएगा। तो कैसे चेक करेंगे, इक्वल्स टू आप लिखेंगे textjoin, right. जैसे ही आप textjoin लिखेंगे आपको यहां पर नीचे पॉपअप में लिखा हुआ नजर आएगा। जैसे मैंने लिखा टेक्स्ट जे, जैसे ही मैंने जे लिखा तो टेक्स्ट जे से जो फंक्शन था वो आ गया textjoin, तो मेरे एक्सेल में अवेलेबल है। इस तरह से आप चेक कर सकते हैं, राइट। मैंने textjoin को सिलेक्ट किया। Then friends क्या पूछता है ये, राइट, ये पूछता है डीलिमिटर। डीलिमिटर क्या है फ्रेंड्स कि आप जिन टेक्स्ट को ज्वाइन करेंगे, जैसे मैं यहाँ first name, middle name, last name को ज्वाइन करूंगा। डीलिमिटर है फ्रेंड्स, इनके बीच में आपको कुछ चाहिए, कुछ बीच में चाहिए, स्पेस चाहिए, कोमा चाहिए, डैश चाहिए, डॉट चाहिए, कुछ हर टेक्स्ट के बीच में आप लगाना चाहते हैं, कुछ लिखना चाहते हैं। मैंने कहा हाँ जी बिल्कुल स्पेस लिखना चाहते हैं, तो मेरे को डबल इन्वर्टेड कोमा में एक space, double inverted comma close. Manually जो भी लिखना है फ्रेंड्स लिखना वैसे ही है डबल इन्वर्टेड कोमा में, बट यहां पर फ्रेंड्स इसने एक बार में पूछ लिया, हर टेक्स्ट के बीच में बार बार नहीं पूछेगा। कोमा, then true false क्या है फ्रेंड्स पढ़ लेते हैं। ट्रू इग्नोर एम्प्टी सेल्स, मतलब बीच में आके टेक्स्ट के अंदर अगर मुझे कहीं पर भी कुछ इग्नोर एम्प्टी मिला तो क्या उसे इग्नोर करवाना है? मैंने कहा हाँ इग्नोर करा दो। अगर किसी रीजन से आपको इग्नोर नहीं करवाना, आप कहते हो नहीं अगर एम्प्टी है तो उसको भी लेके चलो, तो आप उसको फॉल्स बोलो, राइट। फॉल्स क्या कहता है, इंक्लूड एम्प्टी सेल्स। तो अभी फ्रेंड्स मुझे क्या करना है, इग्नोर एम्प्टी सेल्स, तो मैं इसको ट्रू बोल देता हूं। मैंने बोला true, ignore empty cells, right, comma. And then friends ये पूछता है बताओ जी टेक्स्ट बताओ आप कौन कौन से ज्वाइन करने हैं, सारा काम हो गया, आप टेक्स्ट बताओ। इसको रेंज बता दो इकट्ठी, 3 है 3 बता दो, 30 है 30 बता दो, राइट, जितने भी है सब बता दो। पूरी रेंज मैंने दी और ब्रैकेट को कर दिया क्लोज।
ब्रैकेट को कर दिया क्लोज और एंटर। फ्रेंड्स आप यहां पर देखेंगे इसने आपको ऑटोमेटिकली हर नेम के बीच में, middle name, first name, last name, सबके बीच में एक स्पेस फिट कर दिया। और मैं कॉपी करके फ्रेंड्स नीचे इसको पेस्ट करूंगा तो मजे की बात फ्रेंड्स इसके अंदर यह है कि दुपेश सैनी में मिडल नेम नहीं था, फिर भी इसने एक ही स्पेस लिया। क्यों? क्योंकि इसने ignore empty cell function use किया, राइट। तो इग्नोर एम्प्टी सेल भी इसने कर दिया, बार बार मुझे स्पेस भी नहीं लिखना पड़ा फ्रेंड्स। तो जितनी भी प्रॉब्लम थी इन तीन फंक्शन के अंदर फ्रेंड्स इसने मेरी सॉल्व कर दी। तो मोस्ट लेटेस्ट फंक्शन है textjoin, बट excel के लेटेस्ट वर्जन में अवेलेबल है। एक और एग्जांपल के साथ देखते हैं फ्रेंड्स। सपोज फ्रेंड्स मुझे यहां पर एक, मैं येलो कलर कर रहा हूं सेल का, यहां पर फ्रेंड्स मुझे textjoin लगाना है। क्या करना है फ्रेंड्स, मुझे जितने भी यहां पर ये नेम है, सपोज मेरे पास नेम्स की लिस्ट है, नेम्स की लिस्ट है ये येलो सेल में, राइट। इन येलो सेल्स में नेम की लिस्ट है, मेरे को सारे नेम यहां पर चाहिए एक सेल में, और हर नाम के बाद एक कोमा आएगा, then एक स्पेस आएगा, फिर दूसरा नाम, कोमा स्पेस तीसरा नाम, कोमा स्पेस चौथा नाम, ऐसे सारे नाम आ जाने चाहिए। क्या करूं, textjoin लगा लेते हैं। कैसे, equals to TEXT text, right, text join, bracket start, delimiter. क्या लगाना है डीलिमिटर में फ्रेंड्स, डीलिमिटर के अंदर पहले मुझे एक कोमा लगाना है, then space लगाना है। तो डबल कोट साइन के अंदर एक comma and then space, comma और स्पेस एक साथ बता दिया, एंड then double quote का साइन क्लोज। तो डबल कोट के साइन के बीच में फ्रेंड्स जो भी आ रहा है वो हर नाम के बीच में उठा लेगा ये, ठीक है जी। Then coma लगाया, कोमा लगाने के बाद फ्रेंड्स अगेन ट्रू फॉल्स, मेरे को ट्रू करना है, इग्नोर एम्प्टी सेल्स, तो मैं ट्रू लिख देता हूं। यहां पर फ्रेंड्स कोई भी मेरा एम्प्टी सेल नहीं है, इसलिए आप चाहे ट्रू लिखो या फॉल्स लिखो एक ही बात है, रिजल्ट वही आएगा, राइट। ये वहां पर इंपॉर्टेंट हो जाता है जहां पर बीच में कुछ ब्लैंक वैल्यूज है, जैसे मेरे पहले एग्जांपल में थी, राइट। तो मैं यहां पर ट्रू यूज कर लेता हूं, कोमा लगाया, then friends ये मेरे से सारा टेक्स्ट पूछता है, कौन सा टेक्स्ट, मैंने कहा जी ये सारा टेक्स्ट, राइट, ये सारा टेक्स्ट, इसको ज्वाइन कर दो, राइट। ब्रैकेट को मैंने किया फ्रेंड्स क्लोज और एंटर, और आप देखेंगे फ्रेंड्स सारे नाम Sukhdev Singh Sharma, comma space Tupesh Saini, comma space Mohammad, comma Saini Sarvodaya Kumar Bharti, comma space Ritin Gupta, friends जितने भी नाम थे सबके साथ फ्रेंड्स इसने एक कोमा लिया और एक स्पेस लिया, राइट फ्रेंड्स। काफी बढ़िया फंक्शन है textjoin, अपने excel में चेक कर लीजिएगा, अगर अवेलेबल है तो प्लीज आप कोशिश करना कि इसी फंक्शन को यूज करो, अदरवाइज आप इन तीन को ट्राई कर सकते हैं, राइट फ्रेंड्स। एंड फ्रेंड्स मैंने पावर बीआई के ऊपर मास्टर क्लास स्टार्ट की है, जिसके अंदर फ्रेंड्स मैं आपको दिखाऊंगा कैसे पावर बीआई को यूज करके आप विजुअली इफेक्टिव डैशबोर्ड क्रिएट कर सकते हैं, जो कि आप अपने मैनेजमेंट को या डिफरेंट डिफरेंट स्टेक होल्डर्स को प्रेजेंट कर सकते हैं, राइट फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये 3 घंटे की मास्टर क्लास है जिसका फ्रेंड्स आप फ्री रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन कराने का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो जो लोग भी इंटरेस्टेड है इस मास्टर क्लास में रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। सो I hope friends video आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो फ्रेंड्स प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक जरूर कीजिएगा, सो that future के सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों के पास टाइम से पहुंच पाए। Thank you friends, thank you, bye, good night.